नमस्कार दोस्तों, स्वागत है एक नए वीडियो में। दोस्तों इस वीडियो में बताने वाला हूँ कि आप ऑटो चेंज वॉलपेपर या lock screen magazine kaise set कर सकते हो oppo a16 में या किसी अदर फ़ोन में। तो इसके लिए होम स्क्रीन पे कहीं भी खाली जगह पे जाना है या तीसरा पेज है तो बस आपको कुछ देर तक ना ऐसे टच करके रखना है। इसके बाद कुछ ऐसा आ जाता है। इसके बाद एरो पे चले जाना है और एरो पे जाने के बाद आपको मोर पे चले जाना है और मोर पे जाने के बाद ऐसे सबसे नीचे चले जाना है और यहाँ पे आप देख सकते हो कि आपको यहाँ पे वॉलपेपर और यहाँ पे बहुत सारे ऑप्शन आ रहे होंगे। यहीं पे आपको lock screen magazine का ऑप्शन आ रहा होगा। लॉक स्क्रीन वाले सेक्शन में lock screen magazine पे क्लिक करोगे और यहाँ पे आपको एग्री एंड कंटिन्यू पे क्लिक करना है और इसके बाद lock screen magazine ऑन कर देना है। अब ये एक चीज़ याद रखिएगा, lock screen magazine जब ऑन करोगे तो आप ये वाला भी ऑन कर दीजिएगा, ज़्यादा डेटा का कंजप्शन होता नहीं है और वॉलपेपर आपके चेंज होते रहते हैं, मतलब अपडेट होता रहता है टाइम टू टाइम, ठीक है। तो जब आपने एक बार ऑन कर दिया lock screen magazine को, तो अब मैं आपको दिखा देता हूँ। अब देख सकते हो ये रहा आपका लॉक स्क्रीन। अब आपका ना ये जो वॉलपेपर है lock screen wallpaper, ये ना ऐसा चेंज होता रहेगा और कुछ देर छोड़ दो, चेंज करने के बाद फिर अच्छे अच्छे वॉलपेपर आपके आने रहेंगे। अब बहुत सारे लोग का सवाल एक और होता है कि यहाँ पे वॉलपेपर में क्या हम अपना फ़ोटो भी ऐड कर सकते हैं, जैसे कि पहले आप लोग करते थे, और कोई ज़्यादा दिक्कत होती है तो यहाँ से ना आप यहाँ पे क्लिक कर देना अपडेट के लिए। तो देखो भाई ऐसा है कि अभी तो ये नहीं आ रहा है ऑप्शन में, लेकिन जब आ, कुछ समय बाद आएगा तो हम अपडेट कर देंगे। या फिर एक और तरीका है जिससे आप lock screen magazine अपने हिसाब से अपने एल्बम का सेट कर सकते हो, लेकिन इस वाले को एक्टिवेट करके आप नहीं कर सकते, इसमें कोई आप मैनुअली ऐड नहीं कर सकते। तो जब भी आप यहाँ पे मोबाइल को टर्न ऑन करोगे आपको एक अलग पिक्चर देखने को मिलता है और फिर आप ऐसे ऐसे करके दूसरा भी देख सकते हो। तो वीडियो अच्छी लगी होगी तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।